Hi everybody, this is Shalu here. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपकी मेडिवल हिस्ट्री के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को। दोस्तों इसके पहले हमने आपके काफ़ी सारे क्वेश्चंस को डिस्कस किया था, उसके आगे ही आज हम इसको कंटिन्यू करेंगे। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। Shalu Bajpai नेम से आप सर्च करोगे वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी दोस्तों। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ गाइस ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे आपको इस तरह की वीडियोस मिलती रहें। ठीक है, तो यहाँ पे आज का हमारा पहला सवाल क्या है, किस सुल्तान को खलीफा से सम्मान वस्त्र प्राप्त हुआ था? तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट आंसर है वो क्या हो जाएगा, इल्तुतमिश हो जाएगा। देखिए जो आपके दिल्ली के सुल्तानों में इल्तुतमिश ही आपके एक सर्वप्रथम सुल्तान थे जो कि आपके सर्वप्रथम बगदाद के खलीफा से इनको सम्मान वस्त्र प्राप्त हुआ था। तो आप किसका नाम ध्यान रखेंगे, इल्तुतमिश का नाम ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं, अब देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे जो आपकी बाजार विनिमय प्रणाली आरंभ की गई थी किसके द्वारा, तो यहाँ पे देखिए ये आपकी अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा इसको शुरू किया गया था। जो आपके बाजारों की जो नियंत्रित करना अलाउद्दीन खिलजी की सबसे महत्वपूर्ण नीतिगत पहलों में से एक था। और यहाँ पे देखिए जो अलाउद्दीन खिलजी वो यहाँ पे एक बहुत ही बड़ी सेना को बनाए रखना चाहता था, इसी कारण से जो यहाँ पे डेली की जो आपके वस्तु होती हैं उसकी यहाँ पर इसने कीमत को तय किया था। तो यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे, अगर ये क्वेश्चन आता है कि बाजार विनिमय प्रणाली आरंभ की गई थी किसके द्वारा, तो आप क्या बताएंगे, अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा इसको शुरू किया गया था। नेक्स्ट हम बात करते हैं, अब देखिए ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। यहाँ पे जो आपके दिल्ली के सुल्तानों के जो वंशों की कालानुक्रम में इसको व्यवस्थित करना है कि कब कब आपके कौन से वंश आए थे। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपके सबसे पहले कौन आएंगे, गुलाम वंश आएंगे। यहाँ पे आगे टाइम पीरियड है, इसको आप देख लीजिएगा। उसके बाद आपके खिलजी राजवंश आएंगे, फिर तुगलक राजवंश, फिर सैयद राजवंश और उसके बाद आपके लास्ट में कौन आएंगे, लोधी वंश आएंगे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। उसके बाद हम दोस्तों बात करेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है किसे भारत का तोता कहा जाता है, तो यहाँ पे देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, अमीर खुसरो जी हो जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे देखिए आपके जो अमीर खुसरो हैं वो एक महान कवि, इतिहासकार, संगीतकार और विद्वान थे। ये किसके बारे में, अमीर खुसरो जी के बारे में। और इन्हें आपके भारत उपमहाद्वीप में सांस्कृतिक विरासत की इनको प्रतिमूर्ति माना जाता था। किसको मानते थे, आपके अमीर खुसरो को मानते थे। और इन्होंने आपकी खुद को, यानी कि खुद को यहाँ पे तोते हिंद यानी कि भारत का तोता कहते थे। और इनके अकॉर्डिंग इसका क्या मतलब है, मैं सच बोलता हूँ, मैं एक भारतीय तोता हूँ। तो अगर आपसे कभी भी एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन आए कि भारत का तोता किसे कहते हैं, तो आप क्या बताओगे, अमीर खुसरो जी को बताओगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं, अब देखिए ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वर्तमान दौलताबाद जहां मोहम्मद बिन तुगलक ने आपके दिल्ली से राजधानी को स्थानांतरित किया था, वो आपके किसके समीप है? तो यानी कि किसके पास में, समीप का मतलब क्या होता है, पास में। तो इसका जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, औरंगाबाद हो जाएगा। जो आपके दौलताबाद चौदहवीं शताब्दी में निर्मित किलों का एक शहर है जो कि आपके महाराष्ट्र के औरंगाबाद के उत्तर पश्चिम में, ठीक है, उत्तर पश्चिम में 16 किलोमीटर की दूरी पर है। और यहाँ पे जो आपके तुगलक वंश है कि मोहम्मद बिन तुगलक, इनका टाइम पीरियड ध्यान रखिएगा 1325 से लेके 1351 किसका टाइम पीरियड है, मोहम्मद बिन तुगलक का टाइम पीरियड है। और इनके शासनकाल में 1327 से यहाँ पे जो दौलताबाद है वो यहाँ पे तुगलक वंश की राजधानी रही थी, यानी कि 1327 से आपकी जो दौलताबाद है वो आपकी इसकी राजधानी रही थी, तो ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे, अब यहाँ पे देखिए नेक्स्ट हमारा क्या, दिल्ली सल्तनत के जो आपके उदारक में आपके कौन थे, तो यहाँ पे देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, गयासुद्दीन बलबन हो जाएगा। अब देखिए कैसा हुआ था कि जो आपके दिल्ली सुल्तान इल्तुतमिश के बाद राज में यहाँ पे बहुत सारे षड्यंत्र रच रहे थे, ठीक है, यानी कि बहुत सारी साजिश शुरू हो गई थी। तो ऐसे समय में जो आपके बलबन जी हैं, ठीक है, वो उन्होंने आपके दिल्ली की राजगद्दी को संभाला था। और उस समय कैसा था कि यहाँ पर जो विदेशी जो आक्रमण थे वो काफ़ी तेज़ी से शुरू हो गए थे। तो बलबन ने अपनी यहाँ पे सेना को संगठित किया और यहाँ पे उन्होंने कई प्रशासनिक सुधार भी किए और यहाँ पे जो उत्तर पश्चिम सीमा पर इन्होंने कई मजबूत किलों को बनवाया भी था और इन्होंने आपके जो दिल्ली सल्तनत है उसको एक तरह से बिखरने से बचाया था। तो ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर देखिए हम जितने भी आपके क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं, मैं यहाँ पे सिर्फ आपको आंसर नहीं बता रही हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पे थोड़ी सी आपको बैकग्राउंड नॉलेज दे रही हूँ ताकि अगर आपको कोई भी एग्जामिनर जो है वो घुमा करके भी क्वेश्चन देता है तो आपको एटलीस्ट यहाँ पे थोड़ी सी नॉलेज होनी चाहिए कि आप अपना क्वेश्चन जो है उसको आसानी से अटेम्प्ट कर पाओ, राइट। आगे बात करते हैं, तो यहाँ पे जो चीज़ें हैं उसको प्लीज़ आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि ब्राह्मणों पर भी जजिया का जो कर होता लगाने वाला दिल्ली का सुल्तान कौन था, तो आप क्या बताओगे, फिरोज तुगलक को बताओगे। जो आपके फिरोज तुगलक है इनका टाइम पीरियड ज़रूर ध्यान रखिएगा, 1351 से लेके 1388 इनका टाइम पीरियड है। इन्होंने आपके दिल्ली सुल्तान के जो शासक है यहाँ पे मुस्लिम वर्ग के लिए सबसे यहाँ पे दयालु सुल्तान मानते थे, क्योंकि ये काफ़ी कट्टरवादी मुस्लिम शासक थे। कौन थे आपके, फिरोज तुगलक थे। तो अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला दिल्ली का सुल्तान कौन था, तो आप क्या बताओगे, फिरोज तुगलक को बताओगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं, अब यहाँ पर देखिए दिल्ली में किस सुल्तान की जो मृत्यु है वो आपके लाहौर में चौगान खेलते समय अचानक घोड़े से गिर करके हो गई थी। तो यहाँ पे देखिए किसकी हो गई थी, आपके कुतुबुद्दीन ऐबक जी की यहाँ पे घोड़े से गिर के मौत हो गई थी। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि पोलो खेलते समय एक दुर्घटना में यानी कि 1210 में यहाँ पे इनकी मौत हो गई थी। खेल के दौरान यहाँ पे जो घोड़े की पीठ से गिर करके ये काफ़ी बुरी तरीके से घायल हो गए थे। तो इसको ज़रूर ध्यान रखिए किसकी यहाँ पर मौत हुई थी, यहाँ पे हुई थी कुतुबुद्दीन ऐबक की। ये सभी क्वेश्चन आए हुए एग्जाम में। नेक्स्ट बात करते हैं, अब लिखा है कि यहाँ पे जो दिल्ली सुल्तान है उसका यहाँ पे जो दिल्ली सुल्तान के जो शासन कब प्रारंभ हुआ था, तो यहाँ पे आप जानते हैं कि 1206 से इसका मतलब कि एक तरह से ये शुरू हुआ था। यहाँ पे जबकि दिल्ली सल्तनत में तुर्क मुस्लिम शासकों ने दिल्ली पर शासन करते हुए यानी कि यानी कि 1206 से लेके 1526 तक यहाँ पे इन्होंने कम से कम आपके 320 वर्षों तक यहाँ पे शासन किया था। और यहाँ पे कुतुबुद्दीन ऐबक जी थे, ठीक है, जो कुतुबुद्दीन ऐबक थे उन्होंने 1206 में दिल्ली सल्तनत की स्थापना की थी। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आपके दिल्ली सल्तनत कब शुरू हुआ था, तो आप क्या बताओगे? 1206 में यहाँ पे शुरू हुआ था और ख़त्म कब हुआ था? यहाँ पे 1526 में यहाँ पे इसको ख़त्म किया गया था। उसके बाद आपके देखिए जो मुगल पीरियड है वो आपका शुरू हो गया था, तो ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम बात करते हैं। अब यहाँ पर देखिए किस सुल्तान ने आपकी सती जो प्रथा है उसको यहाँ पे रोकने का प्रयास किया था, तो आप क्या बताएंगे? मोहम्मद बिन तुगलक को बताएंगे कि मोहम्मद बिन तुगलक ने आपके सती प्रथा को रोकने का प्रयास किया था। चौदहवीं शताब्दी में आपके जो मोहम्मद बिन तुगलक है उनके शासनकाल के दौरान पहली बार किसी शासक ने आपके जो सती प्रथा है उसको यहाँ पे रोकने का प्रयास किया था, क्योंकि यहाँ पे जो मोहम्मद बिन तुगलक है उन्होंने आपके हिंदुओं के प्रति काफ़ी मैत्रीपूर्ण यहाँ पे नीति को अपनाया था। तो ये इंपॉर्टेंट है कि सती प्रथा रोकने का प्रयास किसने किया था, आपके सुल्तान ने किया था, तो आप क्या बताओगे? मोहम्मद बिन तुगलक को बताओगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए आज हमने आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट दस क्वेश्चंस को डिस्कस किया हुआ है। उम्मीद है कि यहाँ पे आपको कुछ सीखने को मिलेगा, तो प्लीज़ इसको ज़रूर से एक बार देख लीजिएगा। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो जाके आप टेलीग्राम चैनल को देख लीजिएगा, मैं वहाँ पे अपलोड कर दूँगी इसको। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ गाइस ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, काफ़ी मेहनत लगती है वीडियोज़ को बनाने में, तो प्लीज़ इतना सपोर्ट ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इसको ज़रूर शेयर करिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों, कीप लर्निंग।